साइंस का मॉडल पेपर। और दोस्तों ये साइंस का पांचवा मॉडल पेपर है। इससे पहले हम चार मॉडल पेपर अपलोड कर चुके हैं, तो उसको अगर नहीं देखे हैं तो जा कर के प्लेलिस्ट में देख लीजिए। और दोस्तों आप लोग मॉडल पेपर पर ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि मॉडल पेपर से आपका सभी चैप्टर का रिवीजन एक साथ होता है। तो आप लोग मॉडल पेपर को पूरे वीडियो को देखिए और लास्ट तक देखिए। और दोस्तों इसमें हम लोग टोटल 50 वीवीआई क्वेश्चन देखेंगे, तो आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए और बताइए कि 50 प्रश्न में कितने प्रश्न आपको पहले से याद थे। और दोस्तों इसमें बहुत सारे ऐसे प्रश्न हैं जो बहुत सारे स्टूडेंट से नहीं बनेंगे, तो आप देख लीजिए कि आपसे बनता है या फिर नहीं बनता है। तो चलिए हम लोग देखते हैं पहला प्रश्न। देखिए पहला प्रश्न कहता है कि पानी में डूबे एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी हवा में इसकी फोकस दूरी की अपेक्षा, यानी कि कह रहा है कि कोई उत्तल लेंस है उसका फोकस दूरी कितना होगा, यानी कि जब वह पानी में डूबा हुआ रहेगा और वह हवा में रहेगा तो उसका अपेक्षा में बताना है कि उसका फोकस दूरी कितना होगा, यानी कि जब पानी में होगा तो उसका फोकस दूरी हवा की अपेक्षा क्या होगा। तो दोस्तों उसका हवा की अपेक्षा जो फोकस दूरी होगा वो कम होगा, इसको आपको याद रखना है। हमारा सही उत्तर क्या होगा, ऑप्शन बी होगा। चलिए उसके बाद देखते हैं दूसरा प्रश्न को। देखिए कहता है कि जब CO2 यानी कि जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस को पानी में घोला जाता है तो विलयन का पीएच होगा। तो देखिए इसको हम लोग कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए जब कार्बन डाइऑक्साइड गैस को हम लोग जल में घोलते हैं तो जल होता है उसका क्या होता है, वो अम्लीय हो जाता है। क्या हो जाता है, जल है वो अम्लीय हो जाता है, यानी कि CO2 को अगर हम लोग जल में घोलेंगे तो घोल कैसा होगा, अम्लीय होगा। और अम्ल का पीएच मान कितना होता है, तो सात से कम होता है। तो हमारा उत्तर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। चलिए उसके बाद आपको देखिए फॉर्मूला पूछा गया है, आपको पूछा गया है कि विरंजक चूर्ण का अनुसूत्र होता है। दोस्तों विरंजक चूर्ण का अनुसूत्र क्या होता है, तो विरंजक चूर्ण का अनुसूत्र होता है C A O C L two, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर है। चलिए उसके बाद देखते हैं चौथा प्रश्न। देखिए ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है, आप क्वेश्चन बैंक पलट करके देख सकते हैं। देखिए कहता है कि एक ए मीटर का परिसर, यानी कि एक ए मीटर का जो रेंज है वो कितना है, 0.3 एम्पियर है, यानी कि यह अधिकतम 0.3 एम्पियर धारा माप सकता है, इसका रेंज इतना है। उसके बाद कहता है कि इस ए मीटर के स्केल पर डिवीजनों की संख्या 30 है, यानी कि उस पर कुल कितना डिवीजन है, तो 30 डिवीजन है। तो कहता है कि उस ए मीटर का अल्पमांक यानी कि उसका लीस्ट काउंट कितना होगा। अब देखिए इसका मतलब क्या होता है, तो मान लीजिए कि ये देखिए ये मीटर का स्केल है और ये यहाँ से जीरो से स्टार्ट है और यहाँ कहाँ तक अंत है, जीरो पॉइंट तीन तक अंत है, यानी कि इतना एम्पियर धारा को ये मापता है। इसका जो रेंज है वो जीरो पॉइंट तीन एम्पियर है। और इसमें कुल कितना डिवीजन है, तो इसमें कुल तीस डिवीजन है। तो जो इसका जो पहला डिवीजन होगा इसका यहाँ से जीरो से पहला डिवीजन होगा, यानी कि इसका जो लीस्ट काउंट होगा, यानी कि सबसे कम धारा यह कितना माप सकता है। तो इसको हम लोग कैसे बनाएंगे, तो देखिए जितना डिवीजन रहेगा यानी कि जितना डिवीजनों की संख्या रहेगा उसको हम लोग कुल धारा से भागा दे देंगे। तो यहाँ पर देखिए जीरो पॉइंट तीन है और उसको भागा देंगे तीस से, तो कितना होगा देखिए ऊपर से दशमलव हटाएंगे नीचे एक शून्य होगा, एक सौ से कट जाएगा, यानी कि कितना हो जाएगा एक बटा सौ। और एक बटा सौ को हम लोग जीरो पॉइंट कितना लिख सकते हैं, जीरो वन लिख सकते हैं, यानी कि ये चीज़ का जो लीस्ट काउंट होगा वो कितना होगा, ऑप्शन डी हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो एक एम्पियर। इसको इस तरह से आपको बनाना है। देखिए एक तरह से ये न्यूमेरिकल टाइप प्रश्न है। चलिए उसके बाद देखते हैं पांचवा प्रश्न को। देखिए पांचवा प्रश्न कहता है कि एक भूरे रंग का चमकदार तत्व एक्स को वायु को उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है, एक्स का नाम बताइए। अब देखिए कहता है कि एक क्या है, भूरे रंग का चमकदार है, चमकदार तत्व है, मतलब कि कोई तत्व एक्स यानी कि तत्व आपको नहीं दिया गया है। कह रहा है कि वह वायु की उपस्थिति में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है, तो कह रहा है कि एक्स का नाम बताइए। तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है क्या चीज़, सोडियम, मैग्नीशियम, कॉपर और पोटेशियम। तो दोस्तों देखिए जो कॉपर होता है यानी कि जो तांबा होता है वो कैसा होता है, भूरा रंग का होता है, और जब इसको हम लोग वायु की उपस्थिति में गर्म करते हैं तो वह काला हो जाता है। तो ये कौन सा तत्व है, कॉपर है, यानी कि तांबा है। हमारा उत्तर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। देखिए इसको आसानी से आप समझ सकते हैं। कह रहा है कि भूरे रंग का चमकदार तत्व, तो देखिए इसमें भूरे रंग का कौन है, तो भूरा रंग का होता है कॉपर, हल्का सा पीला टाइप में रहता है यानी कि भूरा कलर का रहता है। तो इसको आप इस तरह से याद कर सकते हैं। चलिए उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। इसको देखिए हम कल बता चुके हैं, ग्लूकोज में कार्बन के कितने अणु होते हैं। दोस्तों जल्दी से इसका आंसर आप लोग कमेंट में बताइए कि ग्लूकोज में कार्बन के कितने अणु होते हैं। तो सबसे पहले आप लोग ग्लूकोज का अणुसूत्र कमेंट कीजिए कि ग्लूकोज का अणुसूत्र क्या होता है, उससे आप बता सकते हैं, यानी कि अणुसूत्र देख करके बता सकते हैं कि उसमें कार्बन के कितना अणु है। तो जल्दी से आप लोग इसका आंसर कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं सातवां प्रश्न को। देखिए सातवां प्रश्न भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। देखिए कहता है भ्रूण को माँ के रुधिर से ही पोषण मिलता है, इसके लिए एक विशेष संरचना होती है जिसे कहते हैं, यानी कि भ्रूण होता है, यानी कि जब बच्चा माँ के पेट में होता है तो वह भ्रूण अवस्था में रहता है। तो कहता है कि भ्रूण को रुधिर से ही पोषण मिलता है, यानी कि उसके रुधिर से पोषण मिलता है। तो कहता है इसके लिए एक विशेष संरचना होती है, इसको क्या कहते हैं, तो इसको हम लोग कहते हैं प्लेसेंटा। क्या कहते हैं इसको हम लोग, प्लेसेंटा कहते हैं। तो हमारा उत्तर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं आठवां प्रश्न। देखिए कहता है विकास के आधार पर निम्नलिखित में से किसका शरीर कहता है कि अभिकल्प उत्तम है। दोस्तों कहता है कि अभिकल्प किसका शरीर है वो उत्तम है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिया है जीवाणु, मकड़ी, मछली और चिंपांजी। तो दोस्तों विकास के आधार पर सबसे अधिक अभिकल्प किसका उत्तम है, तो चिंपांजी का है, यानी कि ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल सही होगा।
चलिए उसके बाद देखते हैं नौवां प्रश्न को। देखिए कहता है कि नीचे दी गई अभिक्रिया में संबंध कौन सा कथन सत्य है, यानी कि इसमें कौन सा कथन सत्य है। तो देखिए अभिक्रिया देखिए Z N O plus C, उसके बाद अभिक्रिया करके बना रहा है Z N plus C O. तो दोस्तों इसमें क्या हो रहा है, इसमें देखिए कार्बन है वो क्या हो रहा है, उपचयित हो रहा है। क्या हो रहा है, कार्बन है वो उपचयित हो रहा है। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न को। देखिए अगला प्रश्न ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए दसवां प्रश्न कहता है कि कौन सी गैस उत्सर्जित होगी जब धुएं सॉरी जब धातुएं जल से अभिक्रिया करेगी। दोस्तों धातुएं जब जल से अभिक्रिया करेगी तो कौन सी गैस उत्सर्जित होगी। तो दोस्तों जब धातु यहाँ पर जल से अभिक्रिया करेगा तो कौन सा गैस निकलेगा, तो हाइड्रोजन गैस निकलेगा। हमारा उत्तर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा। चलिए उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए यह प्रश्न भी मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न। देखिए ग्यारहवां प्रश्न कहता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है। दोस्तों इसमें कौन एक प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है। तो देखिए आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ए में तालाब, बी है फसल क्षेत्र, सी है झील और डी है जंगल। तो दोस्तों इसमें कौन प्राकृतिक पारिस्थितिकी तंत्र है, तो इसमें हो जाएगा झील। क्या हो जाएगा, झील हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही है। चलिए उसके बाद देखिए अगला प्रश्न। देखिए बारह नंबर सवाल, ये भी मोस्ट इंपोर्टेंट है। देखिए इसको भी आप लोग ध्यान से समझिए। देखिए कहता है कि तत्व एक्स, यानी कि कोई तत्व है वो एक्स है, उसके बाद कहता है कि एक्स सी एल टू सूत्र का एक क्लोराइड बनाता है जो ठोस है, जिसका गलनांक उच्च है। आवर्त सारणी में यह संभवतः दिए गए किस तत्व संभवतः दिए गए किस तत्व के वर्ग के समूह के अंतर्गत आता होगा। तो देखिए कोई तत्व है वो क्लोरीन से भी क्रिया करके क्या बना रहा है, तो क्लोराइड बना रहा है। देखिए क्या बना रहा है, क्लोराइड बना रहा है। देखिए ये यहाँ पर सी एल टू है। तो देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि यहाँ पर सी एल टू यानी कि इसका संयोजकता कितना है, दो है। तो एक्स का संयोजकता दो है, तो आप लोग को देखना है कि इसमें किसका संयोजकता है वो दो होगा, यानी कि क्लोरीन के साथ यहाँ पर सी एल टू लगा हुआ है। तो आपको देखना है कि कौन से ग्रुप का जो तत्व होता है उसका संयोजकता दो होता है। तो देखिए मैग्नीशियम का यहाँ पर संयोजकता दो होता है, तो मैग्नीशियम में जितने भी इसके वर्ग में तत्व आएगा वह जो होगा उसका संयोजकता दो होगा, और वह क्लोरीन से अभिक्रिया करा के क्या बनाएगा, तो क्लोराइड बनाएगा, यानी कि मैग्नीशियम क्लोरीन से अभिक्रिया करके क्या बनाएगा, मैग्नीशियम क्लोराइड बनाएगा। तो इस तरह से इसका उत्तर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए तेरह नंबर सवाल, देखिए कहता है कि नाइट्रोजन के द्विपरमाणुक अणु में कैसा आबंध होगा, यानी कि नाइट्रोजन के कराए कि द्विपरमाणु यानी कि दो परमाणु रहेगा नाइट्रोजन का। तो देखिए नाइट्रोजन का अगर दो परमाणु रहेगा तो इसके बीच में कितना बॉन्ड बनेगा, तो इसके बीच में ट्रिपल बॉन्ड बनेगा, यानी कि इसका संयोजकता कितना होता है, तीन होता है। तो हमारा उत्तर क्या होगा, ऑप्शन सी होगा।
चलिए उसके बाद देखिए बहुत आसान सा क्वेश्चन लेकिन बहुत महत्वपूर्ण है। कहता है कि निर्वात में प्रकाश की चाल तो तीन लाख मीटर पर सेकेंड होता है, यानी कि तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर पर सेकेंड, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए उसके बाद देखते हैं अगला प्रश्न। देखिए कहता है कि पादप में जाइलम उत्तरदायी है। देखिए पादप में एक होता है जाइलम और दूसरा होता है फ्लोएम। तो देखिए जाल, यहाँ पर ज से क्या हो गया तो जल हो जाएगा, जाइलम है तो ज से क्या होगा, जल होगा। तो जाइलम होगा वो जल के लिए वहन करेगा, फ्लोएम होगा वो भोजन का यहाँ पर वहन करता है, पाचन नहीं करता है, भोजन का वहन करता है। तो यहाँ पर जल है इसलिए क्या हो जाएगा, जल का वहन।